हम एक एक्टिविटी शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम वाल हैंगिंग बनाएंगे इन डिफरेंट काइंड आफ डॉइली से जैसे अभी हमने कुछ हरसा पहले एक ब्लैंकिट की एक्टिविटी की थी और उसमें मैंने आपको मुख्लिफ ब्लॉक्स और ग्रैनी स्कूर्स बनाने सिखाए थे इसी तरह इस वाल हैंगिंग मैं मैं आपको मुख्लिफ साइजेज मुख्लिफ पैटरन के डॉइली बनानी बताऊंगी फिर उनको हम रिंग में कैसे अटेच करेंगे वह सिखाऊंगी और फिर लास वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इन तमाम रिंग्स को हम आपस में कैसे जॉइन करेंगे और एक कम्प्लीट वाल हैंगिंग तयार करेंगे दस से ज्यादा इसकी वीडियो जो और मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि कोई चीज आप मिस्स नहीं कर दें और अगर वीडियो को आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आप भी बिल्कुल ऐसे ही पैटरंस बना सकते हैं आज मैं आपको डोईली का ये वला पैटरं बनाना सिखाऊंगी बहुत इज़ी पैटरं है इस पैटरं के आठ राउंड्स हैं देखने में ये चोटा लग रहा है असल में ये है भी चोटा लेकिन इस में पैटरं ऐसा है जिसके वैसे आठ राउंड होने के बावजूद ये इसका साइज बहुत जादा बड़ा नहीं हुआ इस पैटरन को बनाने के बार डोईली का क्या साइज आया और हमने किस साइज के रिंग के उपर इसको अटैच किया है यह सारी डिटेल मैं आपको फीडियो में आगे चल के बताऊंगी तो आएए देखते हैं किसको बनाने के लिए हमें किन चीजों की जरूरत होगी इसको बनाने के लिए जो मैटेरियल यूज करेंगे उसमें धागा ले रही हूं मैं बारीग आप इसकी जगा बारीग उन भी इस्तमाल कर सकते हैं मेजरमेंट टेप हैं जो भी आप मैटेरियल यूज करें उसके अकॉर्डिंग होगा आपके पास मैं चुकि यह धागा इस्तमाल कर रही हूं तो में पर छे नंबर का होग है रोज का कैंची ले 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 जो भी डूइली का पैटरन आपका बनेगा उसके साइज के हिसाब से अपने रिंग लेना है जो भी आपका साइज आए उससे एक इंच से लेकर दो इंच तक बड़ा आपने रिंग लेना है अब आप वुड़न रिंग भी ले सकते हैं मैटल का रिंग भी ले सकते हैं इसमें प्लास्टिक के रिंग भी आते हैं वो भी ले सकते हैं प होट ग्लू नहीं है आपके पास तो आप कोई और भी ग्लू इस्तमाल कर सकते हैं वीडियो में आगे चल के मैं आपको बताऊंगी कि इसकी क्या जरूरत है तो आएए पैटरन की तरफ चलते हैं मैजिक रिंग बनाएंगे चैन वन मैजिक रिंग में सिंगल क्रोशे बनाएंगे बारह एक दो तीन चार पाच छे साथ काट नौ दस ग्यारा और बारह मैजिक रिंग की टेल खेंच के मैजिक रिंग को बन करते हैं पहले सिंगल क्रोशे में स्लिप स्टिच करेंगे यह राउंड वाइन कंप्लीट हो गया राउंड टू बनाते हैं तीन चैन एक दो तीन डी शी बनाएंगे नेक्स प्स्टिच में तीन चैन एक दो तीन नेक्स प्स्टिच में डी सी बनाएंगे और नेक्स प्स्टिच में डी सी बनाएंगे तीन चैन एक दो तीन नेक्स प्स्टिच में डी सी और नेक्स प्स्टिच में डी सी इसी पैटरन को फॉलो करते हुए यह राउंड कंप्लीट कर लें राउंड टू कंप्लीट हो रहा है तीन चैन और जो शुरू में हमने तीन चैन बनाएंगे इसकी थर्ड चैन में लिए आउन में हमारे पास 12 dec एन और हर दो डीसि के बीच में तीन चेंड का folds और नेक्स टिच में도 श्लिप स्टिच करेंगे जेन ए जेंड सुबाऊंज में हुआ। बनाएंगे एक और दो शबार के लिए हलाएंगे なたक Whole दूसरा हाफ DC किया और तीनों को एक साथ निकाल दिया चेन बंड करके स्टिच को बंड करतेंगे तीन चेन एक, दो, तीन सेम स्पेस में जिसमें हमने कलस्टर बनाया है एक और कलस्टर बनाएंगे तीन DC का एक, दो, और ये तीन अब इस वक फें मेरे पास चार लूप्स हैं चारों को एक साथ निकालेंगे और स्टिच बंड करतेंगे अब साथ चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ नेक्स चेन स्पेस में जो दो DC tiver को स्किप कर देंगे नेक्स चेन स्पेस में तीन डीसी का कलस्टर बनाएंगे एक, दो, और ये तीन तीनों को एक साथ निकाल के स्टिच को बंद करते हैं तीन चेन, एक, दो, तीन सेम स्पेस में तीन डीसी का कलस्टर बनाएंगे एक, दो, और तीन एक साथ सब को निकाल के स्टिच को बंद कर दें और इसी तरह इस पैटरन को फॉलो करते वे यह राउंड कंप्लीट कर लें राउंड थ्री कंप्लीट हो रहे है साथ चेन बनाएंगे दो तीन चार पांच शे और साथ नेक्स चेन स्पेस में डीसी हाफ डीसी हाफ तीसरा डीसी हाफ इन चार लूप्स को एक साथ निकाल देंगे तीन चेन इसी तरह तीन डीसी का कलस्टर एक और बनाएंगे और तीन चारों को एक साथ निकाल दें स्टिच को बंद कर दें और साथ चेन बना लें एक दो तीन चार पांच छे साथ और जो हमने पहली चेन बनाई थी इसमें स्लिप स्टिच कर दें राउंड फोर स्लिप स्टिच करेंगे थी चेन स्पेस में चेन बन स्पेस में सिंगल क्रोशे बनाएंगे अब साथ चेन वैली स्पेस आ गई डीसी बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच और छे दो चेन स्पेस में छे डीसी और बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच और छे थी चेन स्पेस सिंगल क्रोशे नेक्स साथ चेन स्पेस पिछले ही पैटरन को दोर आएंगे छे डीसी बनाएंगे दो, तीन, चार, पांच और छे दो चेन स्पेस में छे डीसी और बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तीन चेन स्पेस में सिंगल क्रोशे इसी पैटरन को फॉलो करते हुए यह राउंड कम्प्लीट कर ले हैं यह राउंड फूर कम्प्लीट हो रहा है, तीन चेन स्पेस में सिंगल क्रोशे और साथ चेन स्पेस में छे डी सी, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, दो चेन, सेम स्पेस में छे डी सी और बनाएंगे, चार, पांच, और छे, जो हमने पहला सिंगल क्रोशे बनाया था थी, तीन चेन स्पेस में इसमें स्लिप स्टिच कर लें, चार राउंड पूरे हो गए, ऐसी शकल आ रही है पैटरिन की, नेक्स राउंड शुरू करते हैं, नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच, नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच, नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच, तीन, नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच चार, नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच पांच, और नेक्स स्टिच में स्लिप स्टिच छे, अब chain space आ गई यहां पर भी slip stitch करेंगे chain 1 करके same space में single crochet बनाएंगे और 4 chain बनाएंगे एक दो तीन चार जो single crochet हमने बनाया था इसमें DC बनाएंगे तीन chain सेम सिंगल crochet में DC चार chain एक दो तीन चार corner आगया single crochet फिर से चार chain एक दो तीन चार और single crochet में DC तीन chain एक दो तीन सेम स्पेस में DC चार chain और corner में single crochet इसी तरहां बनाते हुए यह round complete कर लें यह round complete हो रहा है चार chain single crochet में DC बनाएंगे तीन chain सेम स्पेस में DC चार chain एक दो तीन चार और पहले DC में स्लिप स्टेच कर लें round five खत्म हुआ round six शुरू करते हैं chain स्पेस में slip stitch करेंगे और तीन chain बनाएंगे एक दो तीन चेन स्पेस में पांच DC बनाएंगे एक दो तीन चार और पांच नेक्स चेन स्पेस आगई इसमें भी पांच दीसी बनेंगे एक दो तीन चार और पांच फ़िस चोरु में मैंने चार डीसी बनाए लेकिन उस से पहले जो तीनally चेनORY ती उसको भी हम डीसी ही कंसिडर करेंगे तो यहां भी पांच टीसी है इसमें भी पांच दीसी है और तर्ड चेन पेसमें नेक्स चेन स्पेस में 5 DC एक दो तीन चार और पांच इसी तरह हर चेन स्पेस में 5 DC और हर कॉर्नर पे 2 चेन का स्पेस देते हुए यह राउंड कम्पलीट कर ले यह राउंड कम्पलीट हो रहा है लास्ट चेन स्पेस में पांच डीसी, दो, तीन, चार, पांच, और ये कॉर्नर है तो यहाँ दो चेन और जो शुरू में तीन चेन बनाई थी, इसकी थर्ड चेन में स्लिप स्टेच कर लें. यह नेक्स राउंड भी कम्प्लीट हो गया, ऐसी लोकार ये इस वक्टोई लिकी, नेक्स राउंड बनाते हैं, राउंड सेवन शुरू करते हैं, छे चेन बनाएंगे, दो, तीन, चार, पांच और छे, जो पांच डीसी के बाद स्पेस आपको नजर आ रहा है, यहां आपने स्पेस क्रियेट हो गया है, तो यहां पर सिंगल क्रोशे, छे चेन, दो, तीन, चार, पांच छे, इसी तरह नेक्स स्पेस में सिंगल क्रोशे, छे चेन, दो, तीन, चार, पांच छे, और जो दो चेन स्पेस है, इसमें सिंगल क्रोशे बनाएंगे, तीन चेन, एक, दो, ती त्रीन संग'll गोनी जैगड । नए त्रीन चार नहीं स्वारी छे चांच चेन और पांच-टी-सी के पाद । सिंगल क्रशे इसी तरहां इह राउंड कम्प्लीट कर लें यह राउंड 7 कम्प्लीट हो रहा है, सिंगल क्रोशे 6 चेन 3 4 5 6 लास्ट चेन स्पेस में सिंगल क्रोशे 3 चेन सेम स्पेस में सिंगल क्रोशे और पहली चेन में स्लिप स्टिच करते हैं यह राउंड 7 भी कम्प्लीट हो गया, इस वक्त इस पैटरन की ऐसी शकल आ रही है राउंड 8 शुरू करते हैं, जो नेक्स चेन स्पेस है इसमें सिंगल क्रोशे बनाएंगे हाफ डबल क्रोशे, डबल क्रोशे, एक, डबल क्रोशे, तो, डबल क्रोशे, तीन, हाफ डबल क्रोशे और सिंगल क्रोशे यह ऐसे पैटर्स ही बन जाएगे नेक्स चेन स्पेस में भी इसी तरह सिंगल क्रोशे, हाफ डबल क्रोशे और तीन डबल क्रोशे, एक दो तीन हाफ डबल क्रोशे और सिंगल क्रोशे नेक्स पेटल भी सेम इसी तरह बनेगी सिंगल क्रोशे हाफ डबल क्रोशे और तीन डबल क्रोशे एक दो तीन हाफ डबल क्रोशे और सिंगल क्रोशे जो तीन चेन स्पेस हमने कौर्णर पे बनाई थी वो आ गई सिंगल क्रोशे तीन चेन एक दो तीन सेम स्पेस में सिंगल क्रोशे और फिर से वही तीन चेन स्पेस हा गई हमाई पास एक दो तीन इन तीनों में बिलकुल इसी तरह जिस तरह हमने यह पैटल्स बनाई है इस तरह यह बना ले इस तरह यह राउंड कम्प्लीट कर लें फिर मैं आपको दिखाते हूं राउंड एट कम्प्लीट हो रहा है लास्ट चेन स्पेस में सिंगल क्रोशे हाफ डबल क्रोशे तीन डबल क्रोशे एक दो तीन एक हाफ डबल क्रोशे और सिंगल क्रोशे चेन स्पेस सिंगल क्रोशे तीन चेन सिंगल क्रोशे और पहले सिंगल क्रोशे में स्लिप स्टिच कर लें चेन वन करके यहां से धागे को काट देते हैं और यह हमारा नेक्स पैटरन डोईली का रेड़ी है अब देखते हैं कि इसकी क्या मेजरमेंट आरी है इसका साइज आरहा है चार इंच और जिस रिंग पर हमने इसको लगाना है उसका साइज है पांच इंच तो आईए इसको इसके उपर टैच करते हैं इस पैटरन में यह जितने कॉर्डनर्स आ रहे हैं तीन चेन वाले इन सब में धागा पर रोके हमने इस रिंग के साथ इसको अटैच करना है मैं यह अटैच करके फिर आपको देखना है करना है झाल झाल कि यह मैंने हर साइड से इसके उपर डोरी बांदी है अब हर एक नोट के उपर होट ग्लू लगा लें ताकि यह सेक्यूर हो जए जितनी नौट से उनको रंग पर बैक साइड पे ले आएं फ्रेंट पे नहीं हम ग्लू लगाएंगे और इनके बीच का फासला भी एक ही जितना हो ये ग्लू लगाने से पहले आप मेक शूर कर लें कि सब के सब नॉट्स के बीच में फासला एक जितना हो अब जितनी एक्स्ट्रा के थ्रेड्स टेल्स चूटी हुए इन सब को काड़ते हैं तक काम नीट हो जाए ये हमारी नेक्स्ट डोईली रेडी है आई होप इजी पैटरन था फिर भी कोई सवाल लो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं था च्रिश ।